नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Nsp न्यूज़। मैं चंदन पांडे स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। आज हमारे साथ मौजूद हैं हिंदू सेना के राष्ट्रीय सचिव बमबम ठाकुर। तो हम इनसे जानना चाहेंगे कि आसाराम बापू जी के स्वास्थ्य को लेके अभी क्या चल रहा है, जो कि अभी जेल में है, वो क्या कहना चाहोगे जो अभी उनके स्वास्थ्य को लेके चल रहा है?
देखिए, बापूजी का स्वास्थ्य लगातार गिर रही है और बापूजी पहले से ज़्यादा बीमार हो गए हैं। देखिए, जब बापू 2013 में जेल गए थे, तब बापूजी के जो बीमारियां, जब पहली बार मेडिकल हुई थी जेल में, जेल की तरफ से एम्स लाए गए थे दिल्ली में, तब बापूजी के ऊपर जो है चार पांच बीमारी बताई गई थी कि बापूजी को पांच बीमारी है। और उसके बाद जब दोबारा मेडिकल हुआ डेढ़ साल बाद दिल्ली एम्स में लाके, तब बापूजी का जो है पांच बीमारी से बढ़ के नौ बीमारी हो गया था। और बस 2013 में जब 21 में अभी बापूजी को कोरोना हुआ और एम्स में ले जाएगा जोधपुर एम्स में, तो बापूजी को सत्रह जानलेवा बीमारी बताई गई। तो जो बापूजी के स्वास्थ्य का इलाज इलाज देख रहे, जिम्मेदारी ले रहे, चाहे जेल प्रशासन हो, चाहे आश्रम मैनेजमेंट हो, पैरोकार टीम हो, वो पूर्णतः बापूजी के इलाज करने में असफल हैं। उनको सही स्वास्थ्य या सही चिकित्सा नहीं मिल पा रही है, जिसकी वजह से बापूजी का पुराने रोग तो बढ़ रहे हैं, पुराने रोग तो ठीक नहीं हो रहे हैं, बल्कि नए रोग और उत्पन्न हो रहे हैं उनमें, और वो दिन पे दिन की हालत बदतर होती जा रही है। इसीलिए मैं लगातार सवाल पूछता रहता हूँ कि जो लोग ये जिम्मेदारी लिए बैठे हैं कि बापूजी को हम स्वस्थ करेंगे, वो लोग क्या कर रहे हैं? वो तो नकारा है, उनके बस की कुछ है नहीं।
ऐसे सवाल, ऐसे बयान के ही वजह से आप हर बार घिरे रहते हो सवालों में, क्यों घिरे रहते हो आप?
देखो, सत्य करवा होता है, आपने सुना होगा, हम लोगों ने बचपन में सुना था कि सत्य बहुत कड़वा होता है। सत्य को झेलना हर किसी के बात बस की बात नहीं है। हम सत्य की बात करते हैं तो विवादों में घिरे रहेंगे, क्योंकि सत्य को, सत्य सबको बर्दाश्त नहीं होती है। सत्य तो कड़वा ही होता है, वो लगता है, और जब लगता है तो हम विवादों में ही रहेंगे।
आप पैरोकार पे ही क्यों आरोप लगाते रहते हो कि इनकी वजह से ही बापूजी अंदर हैं, कुछ नहीं हो पा रहा, क्यों पैरोकार को ही क्यों आप वो करते हो?
अभी सुप्रीम कोर्ट में बापूजी के इलाज के लिए इन्होंने याचिका लगाई। ऐसी क्या जरूरत जरूरत आन पड़ी कि सुप्रीम कोर्ट में ये कह रहे हैं कि बापूजी से ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी। भाई, तुम जब खुद ही मान ले रहे हो कि ऐसी गलती नहीं होगी, मैंने मान लिया तुम मान रहे हो कि बापूजी ने ऐसी गलती की है, तो तुम क्या पैरोकारी करोगे, तुम क्या बापूजी को न्याय दिल पाओगे, दिल, दिलवा पाओगे? तुम तो खुद ही बापूजी को गुनाहगार मान रहे हो। तो जो गुनहगार मान ले, और यही यही नहीं, जो सेशन कोर्ट में बापूजी का शुरू से केस लड़ा गया, उसमें देखिए आप, लड़ाई इस बात की थी कि भाई उस रात जो लड़की कहानी बता रही है वो कितना सत्य है, परंतु ये लड़ क्या रहे हैं कि बापूजी का कोई आश्रम नहीं है, बापूजी कभी दीक्षा नहीं देते थे। भैया, इससे क्या परोकार, इससे क्या मतलब है लोगों को, क्या सौकार है जज को? तुम ये बताओ कि वो जो लड़की गई कहानी बता रही है वो झूठी है, वो बेबुनियाद है, और किस तरह से बेबुनियाद है वो कोर्ट के सामने रखो। कोर्ट को जब गुमराह करोगे तो कोर्ट सजा ही देगी।
तो कोर्ट ने भी तो सबूत के आधार पे ही दिया होगा, कोर्ट ने भी जो फैसला किया सबूत के आधार पे ही तो किया होगा।
देखो, जब आप कोर्ट में ना, कोर्ट को सही पक्ष चाहिए होता है, कोर्ट भी इंसान, कोर्ट जो है वो भी इंसान है, तो कोर्ट को जब समझ में आया, हमारे जो पक्ष रखने वाले लोग हैं, वो लोग जब सही तरीके से पक्ष नहीं रखे, कोर्ट को गुमराह करने की कोशिश किया, झूठी झूठी कहानी सुनाई, सत्य बात नहीं बताई और सत्य एक लयबद्ध नहीं बताई, तो कोर्ट को कहीं ना कहीं शंका उत्पन्न हुआ कि नहीं नहीं, ये लोग गद्दार हैं और यही लोग नहीं चाहते बापू बाहर आए। इसीलिए जो है मैं पैरोकार को जिम्मेदार मानता हूँ और वही लोग चाहते हैं कि बापू बाहर नहीं आए।
तो आपके समर्थन में कितने लोग हैं, जैसे कि लाखों करोड़ों, कितने लोग जुड़े हैं आपके साथ, आपके बयान को समर्थन करते हैं? जो
जो लोग चमत्कार में नहीं मानते हैं, जो लोग पुरुषार्थी हैं, जो लोगों को लगता है कि बापूजी के साथ अन्याय हो रहा है, जो लोगों को लगता है, जो लोग कोर्ट की पेपर पढ़ते हैं, पढ़े लिखे समझदार लोग हैं, वो सब हमारे साथ हैं और सब लोग इस लड़ाई में हमारे साथ मिलके योगदान दे रहे हैं। एक एक करके आवाज़ उठ रही है, हर जगह लोग खड़े हो रहे हैं और एक दिन ऐसी आएगी आंधी जिसमें पैरोकार बह जाएगी और बापूजी सकुशल बाहर आएंगे।
ऐसे कौन से लोग हैं, जब भी कह रहे हैं कि सकुशल बाहर आएंगे, तो ऐसे कौन से लोग हैं जो नहीं, जो चाहते हैं कि वो बाहर ही ना आए? कौन लोग चाहते हैं ये?
जिनको फायदा है बापूजी को जेल में रखने से, किसको?
कौन है वो?
वो लोग वो हैं जो ट्रस्ट में ट्रस्टी हैं और कहीं ना कहीं जिन्होंने, जिनको बापूजी के पैसों पे नज़र है, अर्जुन जैसे लोग जो बिजनेस चलाना चाहते हैं बापूजी के पैसों पे और मौज करना चाहते हैं, तो वो लोग चाहते हैं किसी भी प्रकार से बाहर नहीं आए। बापूजी बाहर आएंगे तो हिसाब किताब होगा कि भाई कहाँ क्या पैसे कहाँ खर्च कर दिए, कहाँ मौज की गई, तुम लोगों ने आठ साल में क्या किया। अभी जेल में है तो उनसे कोई पूछने वाला नहीं है और इनको लगता है कि सारा संपत्ति हमारा बाप का बपौती हो गया है, तो अब हम जैसे मर्जी उसको वैसे यूज करें वैसे करें और हमसे कोई पूछने वाला ना हो। बापू आएंगे तो फिर हमसे पूछेंगे, इसलिए बापू बाहर ही नहीं आए, इसलिए लगातार उनको मारने का प्रयास तक जेल में हो रहा है।
जेल में हो रहा है, उनको मारने का भी प्रयास हो रहा है। अच्छा।
बिल्कुल, देखिए एक छः छः रेमडेसिविर, देखो हार्ट के पेशेंट को और जो साठ साल से ऊपर हो उसको रेमडेसिविर नहीं लगाया जाता है। अगर एम्स ने या महात्मा गांधी अस्पताल ने बापूजी को सात रेमडेसिविर लगा दिया तो अगर ये हमारे लोग अच्छे होते ना तो एम्स पे भी शिकायत करते और महात्मा गांधी पे भी शिकायत करते, परंतु इन्होंने अगर ऐसा नहीं किया तो ये लोग जिम्मेदार हैं। अभी पता चला है कि बापूजी को हेपेटाइटिस बी का लक्षण है, उसका कारण आपको पता है हेपेटाइटिस बी कैसे होता है? उनको बापूजी को या तो गंदे खून चढ़ा दिया है या तो गलत इंजेक्शन लगा दिया है। और अब सबको मालूम है कि रात के अंधेरे में बापूजी को न जाने किसका खून चढ़ा दिया, जो बापूजी आज ऐसे गंभीर बीमारी के चक्कर में पड़ गए हैं। तो ये लोग कहीं ना कहीं, और सब पे जो है किसी और का साइन नहीं है, हमारे आश्रम के जो पैरोकार टीम के जो कुछ लोग हैं, जैसे चेतन है उसका पूरा साइन है, रेमडेसिविर लेने पे भी साइन है उसका, उसके बाद में ये खून चढ़ाने के लिए भी उसका साइन है। तो कहीं ना कहीं ये लोग गद्दार हैं, ये लोग नहीं चाहते बापू बाहर आए किसी भी प्रकार से, इसीलिए ये लोग जो है तमाम तरीके से बापूजी को किसी भी तरीके से मार के बापूजी को अपना रास्ता क्लियर कर लेना चाहते हैं बापू को मारने के बाद।
ऐसे कौन से लोग हैं जो बापूजी की ऐसी हालत के जिम्मेदार आप समझते हो, किसको समझते हो?
देखो, मैं तो पैरोकार को ही समझता हूँ, क्योंकि सरकार या ईसाई मिशनरी बाद में आती है।
अगर हम लोग अपने पक्ष सही तरीके से कोर्ट में रखते तो इस देश में न्याय व्यवस्था है और चाहे कितनी बड़े लोग आपके पीछे पड़ जाएँ। पी चिदम्बरम जब थे होम मिनिस्टर तो उसने क्या किया था कि अमित शाह को जेल भिजवाया था। तो अमित शाह का बड़ा दुश्मन पी पी चिदम्बरम हुआ। परंतु जब पी चिदम्बरम आज के डेट में जेल उसको भिजवाया गया तो उसकी कानून मज़बूत था। अमित शाह जैसे दबंग आदमी के होते हुए वो होम मिनिस्टर के पद पे उसके बाद भी उसको न्याय मिल जाता है तो न्याय मिल जाता है या उसको जमानत मिल जाती है तो बापू को भी जमानत मिलता और उनके पक्ष सही तरीके से कोर्ट में रखी जाती।
बापूजी को जेल में जो रखते हैं तो आप किसको जिम्मेदार समझते हो?
देखो, केस वो लोग लड़ रहे हैं ना, कोई दूसरा आदमी तो लड़ नहीं रहा है। हम कभी बोल देते हैं कि वो फंसाया, कभी ईसाई मिश्र नहीं फंसाया, कभी वो फंसाया। भैया सब फंसाया, मान लेते हैं तुम्हारी बात। मेरा नाम बताते रहते हैं कि मैंने फंसाया। बताओ, मेरा कोई, मैं कैसे फंसा सकता हूँ? केस तुम लोग लड़ रहे हो। जो लड़की के बाप, जिस लड़की ने आरोप लगाया उसका बाप संचालक था आश्रम का, तो वो भी संचालक है, तुम्हारे लोग हैं वो। हम कहाँ हैं? हम तो जब तुम लोगों ने केस में गड़बड़ियाँ करने लगे तब हम सवाल पूछना शुरू किए, फिर भी हमको भी जिम्मेदार ठहरा देते हैं कि तुमने फंसा दिया। तो मैं पूछना चाहता हूँ कि तुम झक मार रहे हो क्या? तुम्हारे बस की इतनी भी नहीं है, इतनी भी नहीं है कि तुम जो है हम जैसे मान लो हम जैसे लोग फंसा रहे हैं तो तुम उसको सही तरीके से कोर्ट में कोर्ट में हैंडल कर सको। तो तुम क्या कर रहे हो? तो मतलब तुम पूर्णतः नकारा हो। तुम योग्य व्यक्ति को सोचो, सौंपो। भैया अगर ये लोग सही होते तो बापूजी को राघवन के इलाज से राहत मिल रहा था। उनके दवाई में झूठी स्टेरॉइड का रिपोर्ट बना के उनकी दवाई बंद नहीं करवा देते। तो ये लोग जिम्मेदार हैं और इनसे सवाल पूछी जाएगी। और मैं आपके चैनल के माध्यम से एक बात बता देना चाहता हूँ कि जो लोग ये सोच रहे हैं कि हम जो है बापूजी को कुछ कर देंगे और हम सुरक्षित रह जाएँगे, उनको बता दे रहे हैं खाल उधेड़ दी जाएगी तुम्हारी। सीरियस ले लो अभी, अभी इस बात को सीरियसली लो। बहुत हो गया तुम्हारा नौटंकी। अब जो है ये नौटंकी ज़्यादा दिन तक चलने वाली नहीं है। जनता में अभी यूपी बिहार हर जगह जो है यात्रा किया है, जनता हर तरह के जो साधक हैं वो समझ रहे हैं और हमने अभियान शुरू किया है। अब आम जनता को को भी बताएँगे और आम जनता की जब आंधी आएगी उसमें ये पैरोकार रूपी जो गंदा नाली के सुअर हैं ये लोग बह के चले जाएँगे और बापूजी सकुशल बाहर आएँगे।
तो अभी अगली तो इनके केस में अभी क्या चल रहा है? कुछ नया चल रहा है या जैसे पुराना था वही है सब कुछ?
नहीं, अभी 391 चल रहा है। कुछ लोग बाग हैं जो उन्होंने अभी चलाया है, पर उसको कितने सही तरीके से ये लोग चलने दे रहे हैं इस पर डिपेंड करता है। क्योंकि जो हम लोगों ने इससे पहले बापू नारायण साईं की ओर से एक याचिका लगाई थी बापू जी को धर्मराज जी हैं एक एडवोकेट और दीपक यादव हैं, उन लोगों ने याचिका लगाई थी कि बापू जी को सही इलाज मिले, परंतु उसको क्या किया इन लोगों ने, बाद में उसको टेक ओवर कर लिया और उसको खारिज करवा लिया। तो इन ये कितने बढ़िया से चलने देते हैं केस, इस पे मामला बनता है और उसी से पता चलेगा कि भाई बापूजी कैसे बाहर आएंगे।
इस तरह की खबरों को देखने के लिए Nsp न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। हमारे साथ थे बमबम ठाकुर। धन्यवाद।